हेलो नमस्कार प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से मैं आशीष पांडे स्वागत करता हूं आप सभी का Crazy GkTrick के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, आने वाले UP Police एग्ज़ाम के लिए और वनडे एग्ज़ाम जितने भी हैं आपके, उन सभी में जो हिंदी है आती है उसमें सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है साहित्य, हिंदी साहित्य का इतिहास। ठीक है, हिंदी साहित्य का इतिहास जिसमें हम लोगों ने इसकी जो पिछली क्लास थी उसमें पढ़ा था भारतेन्दु युग और शुक्ल युग, शुक्लोत्तर, द्विवेदी और पूर्व भारतेन्दु युग को पढ़ा था। आज हम लोग थोड़ा और पीछे जाएंगे और वही जो आपके सामने विद्यापति, माधवदास, चंदबरदाई, जगनिक, स्वयंभू, हरप्रसाद शास्त्री, सरहपा, भट्ट केदार और तुलसीदास, कबीरदास, इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। इनके सारी इंपॉर्टेंट रचनाओं के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि जैसे कि दूसरी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और चैनल पर शंखनाद बुक लॉन्च हुई है करंट अफेयर्स के लिए, वो आप ले सकते हैं ऐप पे जा कर के। और मैथ की क्लासेस चल रही हैं, करंट अफेयर्स और जीके जीएस की क्लासेस चल रही हैं, आप उसको जाकर वहाँ देख सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की क्लास। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है और यहाँ से क्वेश्चन आने की पूरी पूरी संभावना है, क्योंकि मैंने पिछली क्लास में बताया, फिर बता रहा हूँ कि हिंदी साहित्य का इतिहास बहुत बड़ा है, लेकिन वनडे एग्जाम्स के लिए जैसे कि UP Police है तो इसके लिए क्या है, कम समय में हमको इंपॉर्टेंट चीज़ों को ही कवर करना है, तो सारी चीज़ें इसमें कवर कराएंगे आपका हम। चलिए देखते हैं। हिंदी के पहले कवि सरहपा, ठीक है, और इनकी एक रचना है उसका नाम है दोहा कोश, इंपॉर्टेंट है। और इस दोहा कोश का जो संपादन है, संपादन किसने किया था? इसका जो संपादन है वो किया था राहुल सांकृत्यायन ने। ठीक, अगर पूछ ले कि सरहप की, सरहपा की रचना दोहा कोश की संपादन किसने किया था, तो राहुल सांकृत्यायन ने किया था। ठीक है, नाथ साहित्य, नाथ साहित्य है एक, उसमें चार ऐसे कवि हैं जो सिद्ध साहित्य में भी सम्मिलित हैं। और नाथ साहित्य के चार कवि इंपॉर्टेंट है, उसकी ट्रिक है, सूत्र है, वो है नाच गोचल, नाच गोचल। ठीक है, नाच गोचल में ना जो है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, वो रिप्रेजेंट वो कर रहा है रिप्रेजेंट नागार्जुन जी को। चा जो है वो चरपटनाथ को, गा जो है वो गोरखनाथ जी को, और जा जो है वो जलंधर। ठीक, तो ये चार कवि नाथ साहित्य में थे जो कि सिद्ध साहित्य में भी सम्मिलित थे। उसके बाद हम लोग देख लेते हैं अपभ्रंश या जैन साहित्य। ठीक, स्वयंभू को अपभ्रंश भाषा का वाल्मीकि या व्यास कहा जाता है। स्वयंभू को अपभ्रंश भाषा का वाल्मीकि या व्यास कहा जाता है। स्वयंभू की जो रचना है, जैसे कि आप ये देख रहे हैं, पौम चर्यु, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। और पौम चर्यु को पद्मचरित भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है?
पद्म चरित भी कहा जाता है। अगर आपसे पद्मचरित पूछ ले तो भी इसी को कहा जाता है। ये क्या है? ये एक महाकाव्य है, ठीक। पौमचरियों में पांच कांड हैं। कौन कौन से? तिरासी सर्ग हैं। कांड हैं युद्ध कांड, विद्या कांड, अयोध्या कांड, सुंदर कांड और उत्तर कांड। ये पांच कांड हैं इस महाकाव्य में, पौम चरियु या पद्मचरित में, जिसको स्वयंभू ने रचा था, ठीक। इनका एक और है रचना इंपॉर्टेंट है, उसको भी आप लोग जान लीजिए, वो है हरिवंश पुराण। हरिवंश पुराण, ठीक है, ये भी इनकी रचना है इंपॉर्टेंट। उसके बाद अब्दुल रहमान की मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है संदेश रसक, ठीक है, संदेश रसक इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है अब्दुल रहमान की। और साल भद्रसूर की भरतेश्वर बाहुबली रास, ये इंपॉर्टेंट रचना है। पिछली क्लास में एक बच्चे ने कहा था कि जगनिक की जो रचना है, ठीक है, जगनिक की जो रचना है उस पर डिस्कस किया था कि ये जो रचना जो है जगनिक वाली ये किसकी है, तो उसको भी आगे डिस्कस कर लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। जिन दत्त सूर की रचना है उपदेश रसायन, ठीक, जिन दत्त सेन की रचना है उपदेश रसायन। और मुनि राम सिंह की रचना है पाहुड़ दोहा, ठीक है, पाहुड़ दोहा। रासो साहित्य के बारे में बात करते हैं तो रासो साहित्य जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पर्पज से। रासो साहित्य, इसके जो कवि मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं चंद्र बरदाई, ठीक, चंद्र बरदाई, इनको जो है चंद्र भट्ट के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? चंद्र भट्ट के नाम से भी इनको जाना जाता है। ये पृथ्वीराज चौहान के कवि तो थे ही, मित्र भी थे, चंद्र भट्ट के नाम से इनको जाना जाता है, ठीक। और इन्होंने लिखी थी पृथ्वीराज रासो, जिसे हिंदी का पहला महाकाव्य कहा जाता है। ये किस भाषा में लिखी गई थी? ये लिखी गई थी पिंगल भाषा में, पिंगल भाषा में लिखी गई थी। और राजस्थान की ब्रज भाषा होती है, ये क्या होती है? ये राजस्थान की ब्रज भाषा कहलाती है पिंगल भाषा, ठीक, ध्यान दीजिएगा इसको। और चंद्रबरदाई जो है ये हिंदी के पहले महाकवि थे, ध्यान दीजिएगा, हिंदी के पहले महाकवि थे चंद्रबरदाई। चंद्रबरदाई ने मोहम्मद गोरी का जो वध किया था पृथ्वीराज चौहान ने, उसमें बहुत ही अहम भूमिका निभाई थी, बहुत ही ज़्यादा सहायता की थी। पृथ्वीराज रासो में क्या है, सिक्सटी नाइन सर्ग हैं और ढाई हज़ार पेज का है ये, ढाई हज़ार पेज का। अब भूमिका कैसे निभाई थी कि पृथ्वीराज रासो को जब बंदी बना लिया मोहम्मद गोरी ने, तो उनको चंद्रबरदाई ने बताया कि ये जो है शब्द भेदी बाण चला सकते हैं। तो उसका देखने के लिए उसने आयोजन किया और जाके ऊपर बैठ गया मंच पे, और चारों तरफ दर्शक थे। आपने पृथ्वीराज चौहान अगर मूवी देखी हो तो उसमें लास्ट की सीन जो थी उसमें ऐसी थी।
तो अब उनके तो दोनों आंखें थी नहीं पृथ्वीराज चौहान जी की। तो हुआ यूँ कि जब इन्होंने घंटा बजा तो पृथ्वीराज चौहान जी ने उस पर बाण मार दिया। तो इससे वो बहुत खुश हो गया मोहम्मद गोरी। तो उसने कहा वाह वाह। और उस उतनी ही देर में चंद्रबरदाई ने कह दिया कि चार बास चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण ता ऊपर सुल्तान मत चूके चौहान। बस इतना ही सुनते पृथ्वीराज चौहान जी ने बाण चला दिया और वहीं पर मोहम्मद गोरी मारा गया। ठीक है, आगे देखते हैं जगनिक। इनकी रचना है परमाल रासो, जिसे आलाखंड भी कहते हैं, दलपति विजय कुम्हार रासो, नरपति नाल्ला विसलदेव रासो, नल सिंह विजयपाल रासो, ठीक, और सारंगधर हमीर रासो। ये सब इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं। फिर उसके बाद देखते हैं अमीर खुसरो के बारे में। इन्हें खड़ी बोली का आदि कवि कहा जाता है, खड़ी बोली का आदि कवि कहा जाता है। आदिकाल में मनोरंजक काव्य लिखने वाले अभी जो कवि थे वो अमीर खुसरो ही थे। इनको बहुत फेमस नाम है, सुने होंगे आप लोग, तूतीय हिंद कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है, अगर पूछ ले कि तूतीय हिंद किस कवि को कहा जाता है तो अमीर खुसरो को कहा जाता है। इनकी रचना थी हालात कन्हैया, ठीक, खालिक बारी और नजराने हिंदी। उसके बाद हम लोग देखते हैं विद्यापति जी के बारे में। विद्यापति की ये तिरहुत के राजा शिव सिंह और इत सिंह के दरबारी कवि थे, तिरहुत के राजा, ठीक। विद्यापति को मैथिल कोकिल, कवि कंठहार, अभिनव जयदेव, कवि सावधान, हेलन कवि आदि उपाधियों से सम्मानित किया गया था। इनकी रचनाएं देख लेते हैं। इनकी रचना है पद पदावली, ठीक है, जो मैथिली भाषा में लिखी गई थी। उसके बाद कीर्तिलता और कीर्ति पताका, ठीक है, ये जो है अवहट्टा भाषा में लिखी गई थी। ये इंपॉर्टेंट है, अवहट्टा भाषा में लिखी गई थी। तो देसिल बैना सब जन मिट्टा ते तहसन जंपो अवहट्टा। तो अवहट्टा जो है एक भाषा है और वो भाषा कीर्तिलता और कीर्ति पताका ये दोनों उसी भाषा में लिखी गई थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं भट्ट केदार के बारे में। भट्ट केदार, इनकी रचना एक बहुत इंपॉर्टेंट है और ये जो है जयचंद के दरबारी कवि थे, जयचंद के दरबारी कवि थे। इनकी रचना का नाम है जयचंद्र प्रकाश, जिसमें कि राजा जयचंद के पराक्रम का वर्णन किया गया है, जो कि कन्नौज के सम्राट थे, ठीक। और ये क्या है, ये एक प्रबंध काव्य है, ये एक प्रबंध काव्य है, ठीक। और ये लिखी गई थी जो आपकी ये, इनकी जो रचना है जो है ये एक संस्कृत ग्रंथ के रूप में है, संस्कृत ग्रंथ के रूप में है, ठीक, संस्कृत ग्रंथ के रूप में है। और जो संस्कृत ग्रंथ है उसका नाम है वृत्त रत्नाकर, ठीक, ये काव्य है और ये क्या है, वृत्त रत्नाकर संस्कृत ग्रंथ है। उसके बाद देखते हैं इंपॉर्टेंट मधुकर कवि के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट इनकी एक रचना है जिसका नाम है जय मयंक जस चंद्रिका, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ये लिखी गई थी ग्यारह सौ छियासी में। ये कब लिखी गई थी? ये लिखी गई थी ग्यारह सौ छियासी में मधुकर के द्वारा। ठीक, चलिए इनकी विशेषताएं देख लेते हैं। ये आश्रयदाताएं राजाओं की प्रशंसा के लिए लिखते थे। ये सामूहिक राष्ट्रीयता की भावना का अभाव जहाँ रहता था उसके बारे में वर्णन करते थे। युद्धों का सजीव वर्णन करते थे। ठीक है, ये इनकी खास बात है कि ये युद्धों का सजीव वर्णन करते थे और डिंगल और पिंगल भाषा का प्रयोग करते थे। डिंगल क्या होता है? अपभ्रंश भाषा प्लस राजस्थानी भाषा, और पिंगल जो होती है वो अपभ्रंश भाषा प्लस ब्रज भाषा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद हम लोग देखते हैं भक्तिकाल। इसको हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग माना जाता है, हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग माना जाता है। ठीक है, इसमें दो प्रकार के थे, निर्गुण और सगुण। निर्गुण जो थे उसमें ये सहकाव्य धारा थी। निर्गुण जो थे वो ज्ञान मार्गी थे, ठीक है, जिसमें कि कबीरदास मुख्य थे। गुरु को भगवान माना, मूर्ति पूजा का विरोध किया, पूजा का विरोध किया, छुआछूत का विरोध किया ज्ञान मार्गी शाखा वालों ने। उसके बाद प्रेम मार्गी, इसके प्रमुख कवि थे जायसी, मलिक मोहम्मद जायसी। फिर सगुण में आते हैं, इसमें दो तरह के थे, एक जो कि कृष्ण भगवान को मानते थे, क्योंकि ज्ञान मार्गी तो विरोध करता था, वो केवल गुरु को मानता था, लेकिन सगुण जो है वो दो भगवान को मानते थे, कृष्ण जी को और राम जी को। राम जी को मानने वाले जो थे वो तुलसीदास जी थे, सभी जानते हैं। लेकिन कृष्ण जी को मानने वाले में जो थे सबसे पहले जो थे वो वल्लभाचार्य थे, और जो उसमें श्रेष्ठ थे, इस शाखा के जो श्रेष्ठ कवि निकले वो सूरदास थे, और सबसे पहले थे वो वल्लभाचार्य, और वल्लभाचार्य जो गुरु भी थे सूरदास जी के। ठीक है, राम जी को मानने वाले थे तुलसीदास जी। चलिए ज्ञान मार्गी शाखा के कवि को देख लेते हैं, कबीरदास। जन्म इनका हुआ था तेरह सौ अट्ठानवे में और मृत्यु इनकी हुई थी पंद्रह सौ अट्ठारह में। लगभग इनको मानना यह है कि एक सौ बीस वर्ष के आसपास अप्रॉक्सीमेट इनका जीवन था। पालन करता इनके थे नीरू निशा। इनका जो जन्म स्थान था वो काशी, यानी कि जो मौके पे वाराणसी है, और मृत्यु स्थान मगहर, ये भी उत्तर प्रदेश में ही है। ठीक, काव्य संग्रह की बात कर लेते हैं तो काव्य संग्रह का नाम था बीजक। ठीक है, बीजक था। साखी जिसको साक्षी, ठीक है, ये दोहा था। सबद जो था, सबद ये गेयपद था, ठीक है, इसको गाया जाता था। साखी दोहा था। और रामायण यानी कि इनकी रचना का नाम था रामायणी, जिसको रामायण भी कहा जाता है। इसमें दोहा और चौपाई का संकलन था, दोहा और चौपाई। और जो कबीर की वाणी थी, कबीर की वाणी, ठीक है, इसका संग्रह, इसका संग्रह जो किया, किसने किया, वो बीजक।
ठीक है, कबीर की वाणी का संग्रह बीजक, और बीजक जो बना किसने बनाए, इनके जो शिष्य थे उनका नाम था धर्मदास, और इन्होंने इसका संकलन कब किया कबीर की वाणी का, चौदह सौ चौंसठ में। ठीक, चौदह सौ चौंसठ ईस्वी में। चलिए उसके बाद आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कबीर को वाणी का डिक्टेटर कहा। ये अब बहुत इंपॉर्टेंट है कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कबीर को वाणी का डिक्टेटर कहा है, और कबीर पहले जो समाज सुधारक थे उसके बाद ये कवि बने। इनकी प्रमुख पंक्तियां अगर पूछ ले एग्जाम में तो बहुत इंपॉर्टेंट है, देख लेते हैं कि करके कि दशरथ सुत तिहु लोक बखाना, राम नाम का भरम है आना, ये रामायणी से लिया गया है। ठीक है, हरि जननी में बालक तेरा काहिन अवगुण बक्सू मेरा। ठीक, और सबसे इंपॉर्टेंट, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, दुल्हन गाँव मंगलाचार, हम घर आप है राजा राम भरतार। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। हम ना मरा मरी है संसारा, और पांचवी रचना भी इनकी जो है, जो पॉइंट है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पांचवी पंक्ति काहे रे नलनी तू को मुलानी। मलिक मोहम्मद जायसी श्रेष्ठ कवि थे, प्रेम मार्गी शाखा के, अवधी भाषा में थी, सूफी काव्यधारा के को फॉलो करती थी। शेरशाह सूरी के समकालीन थे, शेरशाह सूरी जो राजा थे उनके समकालीन थे कवि। और सूरी जायसी को, जब शेरशाह सूरी ने जायसी को पहली बार देखा तो उसके बाद हंस दिए, और जायसी ने क्या जवाब दिया, जायसी ने जवाब दिया कि तुम्हें मोहिका हंसे सी कुम्हारे सी। ये जवाब था जायसी का सूरी को। इनकी पहली रचना पद्मावत, जो कि अवधी भाषा में लिखा गया हिंदी का पहला महाकाव्य है, ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट है कि जो पहली रचना है इनकी ये अवधी भाषा में लिखा गया हिंदी का पहला महाकाव्य है। इसके प्रमुख पात्र थे रानी नागमती, राजा रत्नसेन, हीरसेन, तोता जो मेन था, पद्मावती, अलाउद्दीन खिलजी जो खलनायक था। इनकी दूसरी रचना थी अखरावट और तीसरी रचना थी आखिरी कलाम। चौथी मसलन नामा, पांचवी कान्हावत और छठी चित्रलेखा। इनकी ये सारी रचनाएं काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, उसके बाद वल्लभाचार्य जी को देखते हैं। वल्लभाचार्य जी, ठीक है, ये पूर्व मीमांसा भाष्य और अष्ट उत्तर मीमांसा भाष्य के वो थे, अनुयायी थे, अणुभाष्य और अष्ट छाप की जो स्थापना हुई थी, अष्ट छाप की जो स्थापना हुई थी वो स्थापना किसने की थी, वो स्थापना किसने की थी, वो स्थापना की थी पंद्रह सौ पैंसठ में गोस्वामी विट्ठल दास द्वारा। और जो गोस्वामी विट्ठल दास थे वो इन्हीं के जो क्या पुत्र थे, इन्हीं के ये वल्लभाचार्य जी के पुत्र थे। ठीक, उसके बाद देख लेते हैं अष्टछाप में कौन कौन से कवि थे। कुंभन दास, परमानंद दास, सूरदास और कृष्णदास।
ठीक, और इन, इनके गुरु कौन थे? वल्लभाचार्य थे इन चारों के। उसके बाद गीत स्वामी गोविंद, हित स्वामी गोविंद स्वामी, चतुर्भुज दास और नंददास। ठीक है, चतुर्भुज दास और नंददास। ठीक है, ये इस, इनके गुरु कौन थे? तो इनके गुरु थे गुरु विट्ठल दास। ठीक, इनके गुरु थे गुरु विट्ठल दास। चलिए आगे देखते हैं। संतन को कहा सीकरी सो काम, आवत जात पनैया टूटी बिजरी गयो हरिनाम। कुंभन दास ने ये पंक्ति किससे कही थी? अकबर से कही थी। इंपॉर्टेंट है, पूछी गई एक बार एग्जाम में कि ये पंक्ति किसने किसके लिए कही या कुंभन दास जी ने किसके लिए कही, तो ये पंक्ति अकबर से कही थी कुंभन दास जी ने। ठीक, ये है देखिए सूरदास जी। सूरदास जी के बारे में कहा जाता है कि इनको वात्सल्य रस का सम्राट कहा जाता है। इनको वात्सल्य रस का सम्राट भी कहा जाता है और इनको हिंदी साहित्य का सूर्य कहा जाता है। हिंदी साहित्य का सूर्य कहा जाता है। ठीक, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इनकी रचना है सूरसागर, जो कि एक महाकाव्य है, सूर सावली सरावली, साहित्य लहरी, और इनकी दो रचनाएं और इंपॉर्टेंट हैं। एक तो ये है ब्याहलो, ठीक है, ब्याहलो और नलदम यंती, ये भी इनकी रचनाएं बहुत इंपॉर्टेंट है, ब्याहलो और नलदम यंती। ब्रजभाषा में लिखा गया हिंदी का पहला महाकाव्य है सूरसागर, जिसमें कि लगभग सवा लाख पद हैं, सवा लाख पद। ठीक, और एक कवि थे परमानंद दास, इसी शाखा के, है ना, इसी शाखा के थे, तो उनकी जो रचना है उसका नाम है परमानंद सागर। ठीक है, चलिए आगे देख लेते हैं। कृष्ण भक्त जो भक्ति शाखा के अन्य कवि, कृष्ण भक्ति शाखा के अन्य कवि हैं, उनको देख लेते हैं। देखिए रसखान जी हैं, ठीक है, इनको रस की खान कहा जाता था। इन, इनको क्या कहा जाता था? इनको रस की खान कहा जाता था। ठीक, रसखान, इनका पूरा नाम था सैयद इब्राहिम रसखान। ठीक, और ये जो है सवैया छंद में, सवैया छंद, सवैया छंद में लीलाओं का ज्ञान करने वाले हिंदी के पहले कवि रसखान थे, सवैया छंद में। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर पूछ ले कि सवैया छंद में सबसे पहले किसने जो है लीलाओं का ज्ञान किया, किसने लीलाओं का, तो वो थे रसखान। इनकी रचना का नाम है सुजान रसखान और प्रेम वाटिका, सुजान रसखान और प्रेम वाटिका। देखिए इनकी दो पंक्तियां इंपॉर्टेंट हैं। पहली तो ये है कि या लकुटी अरु कामरिया पर राज तिहुपुर को तज डारो, और दूसरी है धूरी भूरी अतिशोभित श्याम सु तैसी बनी सिर सुंदर चोटी। इसमें कौन सा रस है? इसमें वात्सल्य रस है। रस की क्लास हो चुकी है, जिन लोगों ने न देखी हो वो जाकर के चैनल पर, इसी चैनल पर Crazy GkTrick के यूट्यूब चैनल पे उसको देख सकते हैं। हिंदी की प्लेलिस्ट में रस की क्लास है, अलंकार की क्लास है और छंद की क्लास है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास है।
चलिए आगे बढ़ते हैं, रहीम दास जी के बारे में देख लेते हैं। ये भी कृष्ण भक्ति शाखा के ही के कवि थे और ये जो है बरवे छंद के पहले कवि थे। किसके? बरवे छंद के। जैसे कि अभी आपको मैंने बताया रसखान जी सवैया छंद के थे, तो ये जो है बरवे छंद के पहले कवि थे। इन्होंने बरवे छंद में इस्तेमाल करके लीलाओं का गान किया और रस, जो रसखान जी थे उन्होंने सवैया छंद। ठीक, इनका पूरा नाम आप जान लीजिए, अब्दुल रहीम खाने खाना, अब्दुल रहीम खाने खाना। और इनका जो मकबरा है वो दिल्ली में है। ठीक, चलिए रचना देखते हैं इनकी कौन सी है। रास पंचाध्यायी जो कि दोहा छंद है, दोहा छंद है। रहीम दोहावली या रहीम सतसई, मदनाष्टक और बरवे नायिका भेद। ठीक है, बरवे नायिका भेद। और आप लोग देखते होंगे, सुनते होंगे, बचपन से सुनते आए होंगे कि क्षमा बड़न को चाहिए छोटन को उत्पात। ये जो है रचना, ये जो पंक्ति है, ये इन्हीं की है, रहीम दास जी की। क्षमा बड़न को चाहिए छोटन को उत्पात। नरोत्तम दास जी हैं इसी भाषा के अन्य कवि, उनकी रचना है सुदामा चरित और ध्रुव चरित। ठीक है, धो धोती फटी अटी लटी वाली जो पंक्ति है वो इन्हीं की है। ठीक है, वो इन्हीं की है, नरोत्तम दास जी की। इसके बाद यह है नरोत्तम दास जी। इसके बाद मीराबाई जी की बात कर लेते हैं, इनके कुछ इंपॉर्टेंट हैं वो देख लेते हैं। नरसी जी का मायरा, गीत गोविंद का टीका, सोरठ के पद, राग मल्हार। ठीक, ये इनकी रचनाएं हैं। फिर आते हैं देखते हैं राम भक्ति शाखा। श्रेष्ठ कवि इसके तुलसीदास जी, जिन्होंने रामचरितमानस की रचना की, आप जानते हैं, जिसको तुलसी रामायण भी कहा जाता है। ठीक है, इनको कालीकाल का वाल्मीकि कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कालीकाल का वाल्मीकि कहा जाता है। इन्हें हिंदी का जातीय कवि कहा जाता है। तुलसी के रामचरितमानस में समन्वय की विराट भावना दिखाई देती है, यानी कि समन्वय की विराट चेष्टा दिखाई देती है। ये भाव है रामायण रामचरितमानस का जो इन्होंने लिखी है। इनका जन्म 11 अगस्त 1511 और मृत्यु जो है 1680 में हुई। इनके पिता थे आत्माराम जी और माता का नाम था हुलसी। इनके गुरु थे नरहरिदास और पत्नी थी रत्नावली। पालन पोषण इनका जो हुआ वो मुनिया दासी, एक दासी थी मुनिया नाम की, उनके द्वारा इनका पालन पोषण हुआ। इनकी पहली रचना थी वो थी वैराग्य संदीपनी। पहली रचना अगर पूछ ले कि तुलसीदास की कौन सी, वैराग्य संदीपनी। और अंतिम रचना अगर पूछ ले कौन सी थी तो वो थी कवितावली। ठीक है, पहली वैराग्य संदीपनी और अंतिम कवितावली। ठीक है, कुल रचनाएं इन्होंने लगभग बारह थी और पांच बड़ी रचनाओं के बारे में बात करते हैं तो रामचरितमानस थी सबसे बड़ी जो महाकाव्य। तो इस ये महाकाव्य था, अवधी भाषा में लिखा गया था, इसमें सात कांड थे। ठीक, दो वर्ष सात माह छब्बीस दिन लगे इसको लिखने में। ठीक है, सात कांड कौन कौन से थे एक एक करके देख लेते हैं। बाल कांड जो कि सबसे बड़ा कांड है, ठीक है, उसके बाद अयोध्या कांड, फिर अरण्य कांड, फिर किष्किंधा कांड जो कि सबसे छोटा है, फिर सुंदर कांड, फिर लंका कांड और उत्तर कांड। तो लंका कांड को ही युद्ध कांड भी कहा जाता है।
ठीक, और इनकी देख लेते हैं इंपॉर्टेंट, विनय पत्रिका, कवितावली, दोहावली और गीतावली। ठीक है, और रामचरितमानस को ध्यान दीजिएगा, तुलसी रामायण कहा जाता है। ठीक, उसके बाद देखते हैं इनके साथ छोटी रचनाएं, कृष्ण गीतावली, जानकी मंगल, पार्वती मंगल, रामलला नहछू इंपॉर्टेंट है, वैराग संदीपनी इनकी पहली रचना, बरवै रामायण, रामाज्ञा प्रश्न। ठीक, ये इनकी सात छोटी रचनाएं थी और वो उनकी पांच बड़ी रचनाएं थी, टोटल बारह। आते हैं प्रभु पंक्तियां देख लेते हैं। पुरते निकसी रघुवीर वधु धरि धीर दय मग में डग दय। दूसरी है अबलो नसानी अब न नसई हो। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये तुलसीदास जी की। तीसरी तू दवालु दीन तू दानी हो भिखारी। ठीक है, तू दयालु दीन तू धानी हो भिखारी। चौथी है जाके प्रियना राम वैदेही। और पांचवी है केसो कह जाए न कहिए, इंपॉर्टेंट है, इसलिए इंपॉर्टेंट है ये, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें नाम आ रहा है केशव जी का। अब आपको लगेगा केशव कह जाए न कहिए, ठीक, तो ये जो है केशव दास, ठीक है, ये जो है केशवदास के बारे में कहा गया। केशवदास जो थे वो अलंकारवादी कवि थे, केशवदास जो है वो अलंकारवादी कवि थे। उसके बाद आते हैं रीतिकाल में। अब देखिए रीतिकाल जो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इस काल को रीतिकाल कहा। रीतिकाल नाम जो दिया है वो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने दिया है। मिश्र बंधु ने इसी काल को क्या कहा है? मिश्र बंधु ने इसी काल को कहा है अलंकृत काल, ठीक, अलंकृत काल। और विषय प्रसाद मिश्रा ने क्या कहा है? श्रृंगार काल, ठीक। और रमाशंकर शुक्ल जो रसाल ने क्या कहा है? कला काल कहा है। किसको? रीतिकाल को। चलिए, तीन भागों में रीतिकाल के साहित्य को बांटा गया है, लक्षण ग्रंथ प्लस उदाहरण, दूसरा लक्षण ग्रंथ और तीसरा है मुक्त न मुक्त, कोई न लक्षण न कोई उदाहरण, ठीक। जो लक्षण ग्रंथ और उदाहरण है उसमें रीतिबद्ध रीतिबद्ध काव्यधारा है। लक्षण ग्रंथ में जो है उसमें केवल रीति सिद्ध है और जो मुक्त है उसमें केवल रीति मुक्त है, ठीक। रीतिबद्ध काव्यधारा के जो कवि थे वो थे केशवदास, मतिराम, भूषण, चिंतामणि, कुलपति मिश्र और देव। रीति सिद्ध के बिहारी लाल, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इनके बारे में आगे पूरा है डिस्कस करेंगे। बिहारी सतसई सात सौ उन्नीस दोहे, ठीक है। और एक और है उनका मानना, एक पुराने कवि थे उनका मानना था कि इसमें दोहे की संख्या कुछ कम है, वो अभी आपको मैं आगे दिखाता हूँ। रीतिमुक्त घनानंद कवि, ठाकुर कवि, आलम कवि, बोधा कवि और द्विजदेव कवि, ये रीतिमुक्त के प्रमुख थे। केशवदास, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इनके लिए क्या है कि इनको कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता है। अगर पूछ ले आपसे कठिन काव्य का प्रेत, मतलब इन जो लिखते हैं तो उसको पढ़ना बहुत आसान नहीं था, तो इनको कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता है, ठीक।
ये अलंकारवादी कवि थे, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, कठिन काव्य का प्रेत। इनकी रचना थी रामचंद्रिका, जो कि इंपॉर्टेंट है। केशवदास जो है वो ओरछा नरेश महाराजा मान सिंह के भाई थे और इंद्रजीत सिंह के दरबारी कवि थे। इनकी रचना देख लेते हैं। रामचंद्रिका महाकाव्य, ये इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक। कवि प्रिया इंपॉर्टेंट, रसिक प्रिया, विज्ञान गीता, जहांगीर जस चंद्रिका, ये भी इंपॉर्टेंट है। अब आप देखिएगा चंद्रिका, रामचंद्रिका, रतन बावली, ठीक, ये इंपॉर्टेंट इनके रचना थी। उसके बाद देखते हैं मतीराम, ये रसवादी कवि थे, ये जो है रसवादी कवि थे। इनकी रचनाएं हैं ललित कलाम, ललित ललाम, रसराज, मतराम सतसई और अलंकार पंचाशिका, जिसमें कि ये इंपॉर्टेंट है अलंकार पंचाशिका। उसके बाद देख लेते हैं भूषण। भूषण रीतिकाल के वीर रस के कवि के रूप में प्रसिद्ध हैं। अगर पूछ ले रीतिकाल में वीर रस के रूप में कौन कवि फेमस है तो वो है भूषण, ठीक है। यह वीर शिवाजी और महाराज छत्रसाल के आश्रय में रहते थे, यानी कि उनके समकालीन थे। वीर शिवाजी और महाराज छत्रसाल के समकालीन थे या उनके आश्रय थे या उनके दरबारी कवि आप मान लीजिए। इनकी रचना थी शिवा शौर्य, ठीक है, जिसमें कि इन्होंने महाराज शिवाजी के बारे में उनका शौर्य का वर्णन किया। छत्रकाल दशका, ये भी उनके बारे में वर्णन है। शिवराज भूषण और शिवा बावली, ठीक है, ये इनकी रचनाएं थी। फिर आते हैं आचार्य चिंतामणि। आचार्य चिंतामणि जो हैं, आचार्य चिंतामणि, इनकी जो रचनाएं हैं वो हैं कविकुल कल्पतरु, काव्य विवेक और काव्य प्रकारा, ठीक है, ये इनकी रचनाएं हैं तीनों, एक दो तीन, ठीक है। और इनकी और भी रचनाएं थी, काव्य विवेक, काव्य एक रचना इनकी और है वो है काव्य प्रकाश, ठीक है। जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं उन्होंने ही उनको रीतकाल का पहला कवि माना है। इनको रीतकाल का पहला कवि किसने माना है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने माना है। अगर पूछे आपसे तो ऐसे स्पेशली पूछेगा कि आचार्य राम शुक्ल ने किसको पहला कवि माना है रीतिकाल का, तो वो आचार्य चिंतामणि को माना, ठीक है। उसके बाद देव, ये मैं देखिए बता ही दिया आपको। उसके बाद पद्माकर की बात कर लेते हैं। पद्माकर ने जो लिखी थी रचना वो थी गंगा लहरी और जग दिनोद, ठीक है, गंगा लहरी और जग दिनोद। देव कवि की बात करें तो देव कवि का नाम, उपनाम देवदत्त भी था। ये विलास वाली रचनाएं लिखते थे अक्सर, मतलब विलासता से पूर्ण। तो इनके रचनाओं में भी वही भाव था कि भाव विलास, भवानी विलास, रस विलास। तो ये जो है देव कवि या देवदत्त की रचना थी। अब बात करते हैं बिहारी लाल की, जो कि इंपॉर्टेंट है। ये हैं बिहारी लाल जी, ठीक है, बिहारी लाल जी के बारे में बात करते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। ये राजा जयसिंह के दरबारी कवि थे। किसके कवि दरबारी कवि थे? ये राजा जयसिंह के दरबारी कवि थे। और मैंने पहले बताया ना कि बिहारी सतसई में सात सौ उन्नीस दोहे हैं, ठीक, ये आप जानिए। लेकिन अगर रत्नाकर के अनुसार माने तो सात सौ तेरह दोहे, ठीक, अगर रत्नाकर के अनुसार माने तो।
उसके बाद घनानंद की बात करते हैं। तो घनानंद जो है ये इनकी रचना है कौन सी? इनकी रचना है सुजान सागर और इश्कलता, सुजान सागर और इश्कलता। और इनकी रचनाएं हैं जिसका नाम मैं बता दे रहा हूँ आपको, इंपॉर्टेंट है, वो है रस केली, ठीक, रस केली। उसके बाद दूसरी है कृपा कंड निबंध, कृपा कंड निबंध, कृपाकंड निबंध। उसके बाद तीसरी है सुजान हित और चौथी है यमुना यस, ठीक। अच्छा, लास्ट क्लास में एक कमेंट था बच्चे का कि जो कर्मनाशा की हार है, कर्मनाशा की हार, ये जो कहानी है वो किसकी है, उसको आप लोग करेक्ट कर दीजिए। वहाँ पे थोड़ा प्रिंटिंग, प्रिंटिंग मिस्टेक था, उसको आप कर के लिए। ये है शिव प्रसाद सिंह जी की, शिव प्रसाद सिंह की है ये, फणीश्वर रास नाथ रेणु की नहीं है, ये शिव प्रसाद सिंह की है। इसको आप लोग करेक्शन कर लीजिएगा, ठीक है। सिर्फ यही एक पॉइंट था जिसमें हल्का सा प्रिंट का मिस्टेक था। और रही बात फणीश्वर नाथ रेणु जी की, तो उनके बारे में बता दूं, फणीश्वर नाथ रेणु जी की जो कविता है, इनकी जो पहली रचना थी उसका नाम था बट बाबा। पहली रचना थी रेणु जी की बट बाबा, और लास्ट इनकी थी वो थी भित्ति चित्र की मयूरी, ठीक है, भित्त चित्र की मयूरी, ध्यान दीजिएगा शब्दों पर, भित्त चित्र की मयूरी, ठीक है। और पहली बट बाबा थी, लास्ट थी भित्त चित्र की मयूरी, ठीक है। लेकिन जिसके लिए फेमस है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट वो है मैला आंचल, ये इंपॉर्टेंट है और इसको आप कट कर लीजिएगा। कर्मनाशा की हार, शिव प्रसाद, शिव प्रसाद सिंह, शिव प्रसाद सिंह, शिव प्रसाद सिंह, कर्मनाशा की हार, ठीक है। बाकी ये क्लास कैसी लगी वो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिएगा। और आप लोग अगर अलंकार, रस, छंद में हल्का सा भी आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो उस वीडियो को जाके आप देख लीजिए, क्योंकि वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद जो आपकी क्लास आएगी वो मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्यायवाची की आएगी। पर्यायवाची शब्द वो भगवान के, ठीक है, और सब जंगल के, दुनिया भर के जो भी इंपॉर्टेंट आज तक एग्जाम में आए हैं वो सारा उसमें कवर कराया जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए उसको आप जरूर पढ़ लीजिएगा, है ना। और आपको एक चीज़ और मैं बता देता हूँ कि अगर कोई एग्जाम में पूछ ले कि अज्ञेय का पूरा नाम क्या था, अज्ञेय का, तो इनका पूरा नाम था सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, ठीक है। और आपने देखा, मैंने बताया केशवदास जो क्या थे, केशवदास वो कठिन काव्य के प्रेत थे। किसके प्रेत थे? उनको कठिन काव्य का प्रेत कहा गया है। लेकिन अगर पूछ ले कठिन गद्य का प्रेत कौन है, कठिन गद्य यानी कि स्टोरी, नॉवेल, उपन्यास, उसका प्रेत किसको कहा जाता है, तो वो इन्हीं को कहा जाता है अज्ञेय को। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय को कठिन गद्य का प्रेत कहा जाता है। ध्यान दीजिएगा, एक एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जहां पर कोई कंफ्यूजन ना रहे। और कठिन काव्य का प्रेत मैंने बताया आपको किसको कहा जाता है, वो कहा जाता है केशव दास जी को, ठीक है। तो ये थी आज की क्लास। मिलते हैं आपसे अगली क्लास में पर्यायवाची के most important, most most important पर्यायवाची ऐसे ऐसे जो एग्जाम में पूछे गए भी हैं और पूछे जाने की संभावना है, एक भी उसमें छूटेगा नहीं। तो क्लास कैसी लगी आप इसको कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, क्लास को शेयर जरूर कर दीजिएगा, चैनल को नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आशीष पांडे को इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।